हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel monitor Sandeep Pal में। चैनल पे नए तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए। आज हम आपको बताएंगे Ration card से संबंधित एक जानकारी, जिसमें कि Ration card से संबंधित जानकारी है। सरकार ने एक नया नियम लागू किया है, जिसमें कि कहा है कि जो भी लोग Ration card धारक हैं और Ration card के पात्र नहीं हैं, Ration card का लाभ ले रहे हैं, तो उन लोगों को अपना Ration card Surrender करवाना होगा, यानी कि निरस्त करवाना होगा। नहीं तो सरकार उन पे वसूली करेगी और उनका साथ ही साथ में Ration card निरस्त करेगी। तो बस यही जानकारी आपको दिखाने वाले हैं। देखिए, जिला पूर्ति कार्यालय से ये लेटर जारी किया गया है, उसी के बारे में आपको बताएंगे। जैसा कि आप लोग देख पा रहे हैं, कार्यालय जिला पूर्ति अधिकारी औरैया 30 अप्रैल 2022 को ये लेटर निकाला है, जिसमें कि कहा गया है कि 2013 खाद्य सुरक्षा अधिनियम के अंतर्गत जो Ration card के तहत गल्ला वितरण हो रहा है, पात्र गृहस्थी Ration card में जो प्रति यूनिट के हिसाब से गल्ला दिया जा रहा है और अंत्योदय वाले में जो एक निश्चित के वजन से जो हमें गल्ला दिया जाता है, उसी से संबंधित जानकारी है। कुछ ऐसा शासनादेश अनुसार है कि एक्सक्लूजन क्राइटेरिया के आधार पर जो लोग Ration card के पात्र नहीं हैं और Ration card का लाभ ले रहे हैं, तो उन लोगों को अपना जल्द से जल्द Ration card निरस्त करवाना होगा। नहीं तो उन पे शुरू से लेकर के अब तक उन्होंने जितना भी राशन लिया है उसकी वसूली की जाएगी, साथ ही साथ में वैधानिक कार्रवाई की भी की जाएगी। तो आप लोग अब ये सोच रहे होंगे कि कौन लोग इसके पात्र नहीं हैं या कौन लोग पात्र हैं, तो मुझे अपना Ration card Surrender करवाना होगा कि नहीं करवाना होगा। बस यही जानकारी आपको देंगे कि इसमें कौन-कौन अपात्र हैं, यानी कि Ration card के पात्र नहीं हैं। सबसे पहला है कि परिवार के किसी भी सदस्य के पास या कुल परिवार के पास 5 एकड़ से अधिक संचित भूमि नहीं होनी चाहिए। दूसरा है, अगर आप ग्रामीण क्षेत्र में रह रहे हैं, गांव में रह रहे हैं, तो परिवार की जो वार्षिक आय है वो 2 लाख से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। अगर आप शहर में रह रहे हैं तो परिवार की जो वार्षिक आय है वो 3 लाख से अधिक नहीं होनी चाहिए। साथ ही साथ में कहा गया है कि परिवार में कोई आयकर दाता ना हो, इनकम टैक्स पेयर ना हो। दूसरा कहा गया है परिवार में चार पहिया वाहन या ट्रैक्टर आदि ना हो। और साथ ही साथ कहा गया है कि एसी भी घर में नहीं होनी चाहिए, यानी कि एयर कंडीशनर। इसके साथ कहा गया है घर में 5 के वी ए का जनरेटर भी नहीं होना चाहिए। और कहा गया है कि परिवार में एक से अधिक शस्त्र लाइसेंस भी नहीं होनी चाहिए। अगर ये चीज़ आपके घर में है तो आप लोग Ration card के पात्र नहीं हैं। और अगर आप लोगों ने पहले Ration card बनवाया था तब आपके घर में ये सुविधाएं नहीं थी, अब हो गई हैं, तो आप लोग जल्द से जल्द अपना Ration card निरस्त करवा लें, या आपने किसी तरह से गलती से बन गया है तो आपको मौका है कि आप लोग अभी अपना Ration card निरस्त करवा लें, नहीं तो आपको वैधानिक रूप से कार्रवाई होगी। और उसके आगे सुनिए, इसके बाद कहा गया है, जो आगे बता रहे हैं आपको कि ऐसे लोग जिन लोगों ने Ration card बनवा लिया है तो वो लोग अपना जो Ration card है वो या तो जिला आपूर्ति कार्यालय में या तहसील पूर्ति आपूर्ति कार्यालय में जाकर के अपना कार्ड निरस्त करवा लें, अन्यथा जांच के दौरान अगर आप लोग अपात्र पाए गए तो आप पर जो कार्रवाई होगी, कार्रवाई के साथ साथ आपने जब से राशन लिया है तब से लेकर के अब तक आपने जितना भी गेहूं लिया होगा वो आपको इक्कीस पॉइंट नौ रुपये के हिसाब से, और जो चावल का मूल्य है वो प्रति किलो उनतीस दशमलव छः चार रुपये के रूप से आप पे वसूली की जाएगी। अन्य जो भी चीज़ें हैं, नमक है और वो चना है, बाज़ार मूल्य के आधार पे आपसे वसूली की जाएगी। ये जो सूचना है वो आप देख पा रहे हैं, जिला पूर्ति अधिकारी ने दिया गया दिया है और इसकी जो प्रतिलिपि है वो आप लोग देख लीजिए। यानी कि राज्य स्तर पे जो अधिकारी हैं उनके पास भेजी गई, खाद्य रसद विभाग के मंडल स्तर के अधिकारी के पास, जिला अधिकारी के पास और अपर जिला अधिकारी के पास, एसडीएम के पास, यानी कि जो भी अधिकारी थे, और साथ ही साथ मीडिया को भी दी गई है कि जल्द से जल्द इस चीज़ की सूचना की जाए। जो लोग अपात्र हैं वो लोग अपना Ration card निरस्त करवा लें, अन्यथा जांच के दौरान आप वसूली देख पा रहे होंगे, इस आधार पे वसूली की जाएगी जो लोग अपात्र पाए गए। इसलिए आप जल्द से जल्द अपना Ration card निरस्त करवा लें। निरस्त कराने के लिए आप जिला पूर्ति कार्यालय में जा सकते हैं, तहसील आपूर्ति कार्यालय में जा सकते हैं, वहां जाकर के अपना Ration card Surrender करवा सकते हैं। अभी आपसे कोई खर्चा नहीं है। अगर जांच के दौरान आप पाए गए तो आप पे इतना चार्ज लगेगा। अगर आप लोगों को ये जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पे नए तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें, जिससे कि सभी लोगों की ये जानकारी प्राप्त हो सके। धन्यवाद।